हारु फीक्स सैमसंग जे फाइफ प्राइम स्क्रीन नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर अब सभी का तिक राच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर अ तो आपको कैसे फिक्स करना होगा मैं आपको दोस्तों कुछ सॉलुशन बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर ठीक है आपका प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर सॉल्फ हो सकते है अगर यह सोफ़वेर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो जब भी दोस्तों यह हाड़वेर का इश्यू है तो आपको सिंप्ली टेक्निशन के पास जाके फिक्स करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तों यहाँ पर मान दिजिए आपका स्क्रीन पर कोई भी डेमेज नहीं फिर भी आपको इस तरह के का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको कुछ सॉलुशन से आ मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चले दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ जाते हैं आपका जो केस है दोस्तों उसको देखिए ठीक है आपका जो बेक कबर इसको रिमूफ कर दीजिये और सारे साथ में दोस्तों आगर आपके स्क्रीन पे कुछ भी यहां पे स्क्रीन गार्ड वगईरा लगाया हूआ है ठीक है कुछ टेंपर वगईरा है तो उनको आप रिमूफ करक प्रस्क्राइब को अच्छे प्रसाफ करके देखें उसके बार दोस्तों चेक करें कि आपका प्रॉब्लम सौफ हुआ है या नहीं हुआ है कई बार दोस्तों किक ISO केश में यही रिजूर्स बेस्क से बार यह और यह काम हो अगर आपका storage दोस्तों completely consume हो चुका है storage full है तो storage को 40% या फिर 30% आप फ्री आप करें storage clean up करने के बाद दोस्तों applications चेक किजिए अगर कोई भी bed applications है जैसे की 30-30 application यहाँ पे कोई भी unknown website से install किया हुआ applications तो उनको भी आप डिलेट करें अगर बहुत सारे applications है तो उनको भी आप डिलेट करें अगर unused है तो थोड़ा सा mobile को free up करके देखिए ठीक है कई वर दोस्तों क्या होते हैं mobile lag करते हैं full हो जाने के बाद तो हमें लगते हैं यहाँ पे display या डिफ्री touch का issue है ठीक है लेकिन ऐसा नहीं होते वह lagging का issue होते और hang होने के वज़े से इसा problem होते तो आप एक बार जरूर यह try करके देखिए अगर इससे काम बन जाता ही तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तों problem आ रहा है तो आप touch check करके देखिए ठीक है अपने mobile पे touch check करके देखिए उसके लिए दोस्तों आपको developer option चाहिए होगा यहाँ पे तो developer option दोस्तों में enable कर लेता हूँ तो दोस्तों about phone पर जाके आपको built number यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है software information के अंदर पे तो built number पे आपको 7 बार click करना है उसके बार mobile pattern आपको भर देना है और यह developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहा पर है हमें वह search करना है तो last पर है आपको मिल जाएगा तो उसमें जाए इनेबल होना चाहिए आपका developer option तो यहाँ पर हमें search करना है pointer location तो चलिए थोड़ा सा नीचे जाके search करते है pointer location ओके तो यहाँ पर है अभी दोस्तों आपको क्या करना है screen पे आप slide करके द करते तो ताच यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से होगा ठीक है यह running पर नहीं होगा अगर आपका touch इसी बीच में ठीक है problem करते तो ताच जो है इस तरह के से यहाँ पर remove होके दुबारा से new touch करने सुरू हो जाएगा ठीक है तो आपको पतर लग जाएगा कि इस area में पिर क्या problem में आपको यही से पता लग जाएगा अगर आपका जो है यहाँ पर touch का issue आ जाते तो touch काफी जादा मीस होगा तो आप क्या कर सकते ताच को change भी कर सकते या फिर display चेक करवा सकते किसी भी technician के पास जाके ठीक है तो इस तरह के से भी दोस्तों कई बार हम चेक कर सक हैं सारे साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है सोफिर अपडेट करना है सोफिर अपडेट करने से दोस्तों आपके मोबाइल पर काफी जारा improvement हो जाते जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है सोफिर अपडेट दिया जाते हैं तो सोफिर को अपडेट करें और उसके बाद चेक करके देखें दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी यहाँ पर सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने problem को fix कर सकते बाई एनी चांस अगर problem solve ना ह तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करें उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है general management पे जाना है reset पर क्लिक करना है और factory data reset पर क्लिक करते हुए आपको reset पे डबाके mobile password भर देना है और reset कर देना है ठीक है अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service industry पास ज display खराब हो गया होगा ठीक है कुछ भी problem यहाँ पर हो सकते तो वह check करने के बाद आपको पता चलेगा ठीक है उनके पास एक मीटर होते हैं उससे चेक करते तो उससे ही पता चलेगा तो इस तरह के से दोस्तों display screen touch problem हामें fix करना होते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसे नहोगा, thanks for watching